दोस्तों, साल का आखिरी चंद्र ग्रहण 19 नवंबर को कार्तिक पूर्णिमा के दिन लगने वाला है। क्या ये ग्रहण हमारे देश में दिखाई देगा? क्या इसका सूतक काल हमारे देश में मान्य होगा? अगर ये देश में दिखाई देगा तो किन-किन हिस्सों में इस ग्रहण को देखा जा सकेगा, साथ ही दुनिया के किन-किन देशों में इस ग्रहण को देखा जाएगा। आज की वीडियो में मैं आपको जानकारी देने वाली हूँ साल के आखिरी चंद्र ग्रहण के बारे में। ग्रहण चाहे कोई सा भी हो, चाहे वो सूर्य ग्रहण हो या चंद्र ग्रहण हो, पूर्ण रूप से पड़ने वाला ग्रहण हो या आंशिक रूप से पड़ने वाला ग्रहण हो, हमेशा अशुभ ही माना जाता है। अशुभ इसलिए माना जाता है क्योंकि जब भी ग्रहण पड़ता है तो उससे वातावरण में कुछ नेगेटिव एनर्जी फैल जाती है, क्योंकि जो रेज निकलती हैं, जो किरणें निकलती हैं ग्रहण से, उससे वातावरण दूषित होता है और जिसके कारण जो है समाज में, दुनिया में, देश में बहुत सारी जगह पर इस ग्रहण का अशुभ परिणाम दिखाई देने लगता है। और जो भी ग्रहण से संबंधित लोग हैं, जैसे कि किसी व्यक्ति की कुंडली में कोई ग्रह दोष हो, तो ऐसे लोगों के जीवन में हर बार जो होता है ग्रहण का कुछ ना कुछ अशुभ परिणाम देखने को मिलता है। हालांकि साल का जो ये आखिरी चंद्र ग्रहण लगने वाला है, जो कि मैंने आपको बताया 19 नवंबर को कार्तिक पूर्णिमा के दिन लगेगा, ये चंद्र ग्रहण आंशिक रूप से पड़ेगा, क्योंकि देखिए जब आंशिक रूप से चंद्र ग्रहण पड़ता है तो वो पूर्ण रूप से दिखाई नहीं देता है। इसे उपछाया चंद्र ग्रहण भी कहते हैं, यानी कि दुनिया के कुछ हिस्सों में ही केवल इस ग्रहण को देखा जा सकेगा। फिर भी ग्रहण के समय कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन्हें कुछ विशेष सावधानी बरतने की ज़रूरत होती है। कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनकी कुंडली में ग्रह दोष होता है, तो उन्हें भी, चाहे वो पूर्ण रूप से पड़ने वाला ग्रहण हो या आंशिक रूप से पड़ने वाला ग्रहण हो, कुछ ना कुछ सतर्कता जरूर रखनी चाहिए। देखिए, साल का जो अंतिम चंद्र ग्रहण है 19 नवंबर को शुक्रवार के दिन लगने वाला है। तो भारतीय समय अनुसार की अगर हम बात करें तो सुबह ग्यारह बजकर चौंतीस मिनट से यह चंद्र ग्रहण प्रारंभ हो जाएगा और जिसकी समाप्ति होगी शाम पाँच बजकर तैंतीस मिनट पर। क्योंकि ये जो चंद्र ग्रहण लगने वाला है ये आंशिक रूप से लगने वाला चंद्र ग्रहण होगा, उपछाया चंद्र ग्रहण होगा। और जब भी ऐसा होता है तो हमारे देश में ये ग्रहण दिखाई नहीं पड़ता। अब जब ग्रहण पड़ेगा ही नहीं, दिखाई ही नहीं देगा, तो इसका जो है सूतक काल वो भी हमारे देश में मान्य नहीं होगा। आमतौर पर सूतक काल कब लगता है? जब देखिए पूर्ण रूप से ग्रहण कोई भी पड़ता है, चाहे वो सूर्य ग्रहण हो या चंद्र ग्रहण हो, अगर पूर्ण रूप से पड़ता है तो सूतक काल भी लगता है और सूतक काल में माने जाने वाले जो भी नियम हैं उनका भी पालन करना जरूरी होता है।
सूतक काल में किन किन नियमों का पालन होता है, जैसे कि देखिए पूजा पाठ जैसे विशेष कार्य सूतक काल में नहीं होते हैं और साथ ही मंदिरों के कपाट बंद कर दिए जाते हैं। ग्रहण के समय मंदिर की मूर्तियों को छूना या पूजा पाठ करना, मंदिर की किसी भी सामग्री को छूना वर्जित माना जाता है, पाप माना जाता है। साथ ही तुलसी जी को ग्रहण के समय कभी भी नहीं छूना चाहिए। अगर आपने अपने घर में भी तुलसी जी लगाई हुई हैं तो आपको खास तौर पर इस बात का ध्यान देना होता है। लेकिन जब भी ग्रहण पड़ने वाला हो तो ग्रहण लगने से पहले आपको कुछ तुलसी दल तोड़कर रख लेने चाहिए और घर में जो भी खाने पीने की चीज़ें बची हुई हैं, भोजन है अगर आपका या दूध है, जल है पीने का, तो आप उसमें तुलसी जी के पत्ते ज़रूर डालकर रखें। और देखिए इस नियम का पालन आपको तब भी करना चाहिए जब आंशिक रूप से ग्रहण लगता है, यानी कि अगर ग्रहण नहीं भी दिखाई दे तो कुछ ऐसे नियम होते हैं जिनका पालन हम सबको कर लेना चाहिए। देखिए क्योंकि ग्रहण चाहे कहीं भी पड़े, वो हमारे देश में दिखाई दे या ना दे, उसका जो नेगेटिव असर होता है, किरणें जो निकलती हैं, तो कुछ ना कुछ असर तो देखिए धरती पर पड़ता ही है। तो ऐसे में इन्हीं नेगेटिव किरणों से बचने के लिए, इनके दूषित प्रभावों से बचने के लिए हमें कुछ खास सावधानियां रखनी होती हैं। और माना जाता है कि जो तुलसी जी होती हैं वो अपने अंदर इन सभी नेगेटिव किरणों को समाहित कर लेती हैं, सोख लेती हैं। यही कारण है कि जब भी ग्रहण पड़ता है तो घरों में लोगों को सलाह दी जाती है हिंदू धर्म में कि आप अपने घर में जो भी खाने पीने का सामान बचा हुआ है आप उसमें कम से कम एक या दो तुलसी दल जरूर डालकर रखें। साथ ही जो भी आटा है, दाल चावल हैं, जो भी ऐसा सामान है कि आपको लगता है कि इनमें आपको तुलसी के पत्ते डालकर रखने चाहिए तो आप ज़रूर रखें। अपने मंदिर में भी आप तुलसी दल रख सकते हैं। मूर्तियों को ना चढ़ाएं, बस आप मंदिर में रख दीजिएगा। साल का जो आखिरी चंद्र ग्रहण कार्तिक पूर्णिमा के दिन लगने वाला है और देखिए जब भी चंद्र ग्रहण पड़ता है तो वो हमेशा पूर्णिमा के दिन पड़ता है और जो सूर्य ग्रहण होता है वो हमेशा अमावस्या तिथि को ही लगता है। तो ऐसे में जब कार्तिक पूर्णिमा के दिन आप पूजा पाठ भी करेंगे तो देखिए पूजा पाठ भी सभी करते हैं, उस दिन ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान भी करते हैं। कार्तिक मास का ये अंतिम दिन भी माना जाता है। तो ऐसे में पवित्र नदियों में स्नान का बहुत ज़्यादा महत्व होता है। तो आप देखिए सुबह के समय तो स्नान जरूर करें, लेकिन जब शाम को ग्रहण समाप्त हो जाए, अगर संभव हो तो पवित्र नदियों में आप स्नान कर सकते हैं, नहीं तो आप इस ग्रहण के दिन शाम को ग्रहण की समाप्ति के बाद यानी कि शाम पाँच बजकर तैंतीस मिनट के बाद अपने घर में भी स्नान कर सकते हैं। स्नान करते समय गंगा जल से स्नान करें तो ज़्यादा अच्छा है, नहीं तो आप सादे जल से भी स्नान कर सकते हैं। अब देखिए ग्रहण का जो सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ता है वो पड़ता है जो प्रेग्नेंट लेडीज़ होती हैं उन पर।
ऐसी मान्यता है। देखिए, परंपरा चली आ रही है कि जब भी ग्रहण पड़ता है तब उस समय जो भी गर्भवती महिलाएं हैं उन्हें घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए। कोशिश करनी चाहिए कि घर के अंदर ही आप रहें। लेकिन देखिए, जो वर्किंग महिलाएं हैं उनके लिए हो सकता है कि इस नियम का पालन करना संभव ना हो, तो आप यही कर सकते हैं कि आप जितनी ज़्यादा सावधानी बरत सकें उतनी आप बरत लें। अगर आपको बाहर निकलना भी है तो आप अपनी हथेलियों में तुलसी का पेस्ट बनाकर लगा सकते हैं। साथ ही आप अपने इस पास में तुलसी दल रख सकते हैं बाहर अगर आपको निकलना ही है। और अगर हो सके तो आप अपने आप को जितना ढक कर निकलें उतना ज़्यादा अच्छा होगा। अब बात आती है कि क्या ध्यान आपको रखना चाहिए। तो देखिए, ग्रहण चाहे कोई सा भी हो, गर्भवती महिलाओं को इस समय काटने का या सिलाई बुनाई जैसे काम नहीं करने चाहिए, मिट्टी खोदने का यानी कि खुदाई वगैरह का काम भी आपको नहीं करना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि ये सब काम करने से जो पैदा होने वाला बच्चा है, दुनिया में आने वाला जो बच्चा है, उस पर इस ग्रहण का कुछ ना कुछ अशुभ परिणाम देखने को मिल सकता है। होता क्या है कि अक्सर इस समय माना जाता है कि जब ग्रहण में सावधानी ना बरती जाए तो ऐसे में जो पैदा होने वाले बच्चे हैं उनमें कोई शारीरिक विकार आ जाता है, मानसिक विकार आ सकता है। हो सकता है कोई गंभीर बीमारी लिए हुए ऐसा बच्चा दुनिया में आए, या फिर ऐसे बच्चे जो हैं हमेशा कुछ ना कुछ बातों से जीवन में परेशान रहते हैं, उनका जीवन थोड़ा दुखों भरा हो सकता है। तो यही कारण है कि जो बड़े बुजुर्ग हैं वो ग्रहण के समय जो गर्भवती महिलाएं हैं उन्हें बाहर निकलने से मना करते हैं। ग्रहण की समाप्ति के बाद गर्भवती महिलाओं को स्नान जरूर करना चाहिए और साथ ही इस समय जितना हो सके उतना मानसिक पूजा पाठ गर्भवती महिलाओं को करनी चाहिए। हर धर्म के अनुसार देखिए, चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख, क्रिश्चियन, कोई भी हो, आपको क्या करना चाहिए कि ग्रहण जिस समय लग रहा हो, ग्रहण के पूरी अवधि में आपको अपने अपने धर्म की जो भी धार्मिक पुस्तकें हैं वो पढ़नी चाहिए, चाहे वो आप किसी भी धर्म से संबंधित हो। ऐसी मान्यता है कि मानसिक जाप करने से, मानसिक पूजा पाठ करने से ग्रहण का अशुभ परिणाम आपके ऊपर या आपके होने वाले बच्चे पर नहीं पड़ता। अगर बात करें कि दुनिया के किन-किन हिस्सों में साल का आखिरी चंद्र ग्रहण दिखाई देगा, तो देखिए अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, पूर्वी एशिया, उत्तरी यूरोप और अमेरिका में ये ग्रहण देखा जा सकेगा। अगर भारत की बात करें तो हमारे देश में ये ग्रहण बिल्कुल भी नहीं दिखाई देगा। ग्रहण के समय जो भी प्रेग्नेंट महिलाएं होती हैं उन्हें इस मंत्र का जाप करना चाहिए। मंत्र है ओम क्षीर पुत्राय विद्महे अमृत तत्वाय धीमहि तन्नो चंद्रः प्रचोदयात्। ये चंद्र देवता का बहुत ही मंगलकारी मंत्र है। इस मंत्र के जाप से अगर चंद्र ग्रहण का कोई भी अशुभ परिणाम है तो वो आप या फिर आपके बच्चे को बिल्कुल भी प्रभावित नहीं कर सकता।
और साथ ही जब ग्रहण पड़े तो गर्भवती महिलाओं को कुछ भी खाना पीना नहीं चाहिए। आमतौर पर यही होता है कि ग्रहण के समय कुछ खाना पीना नहीं चाहिए, क्योंकि ऐसा होने से भी आपके बच्चे पर कुछ ना कुछ अशुभ परिणाम इसका देखने को मिल सकता है। कोशिश कीजिए कि आप ग्रहण से पहले भरपेट भोजन कर लें या जो भी आप खाना चाहते हैं वो आप खा लें, लेकिन अगर आपके डॉक्टर्स ने आपको ज़्यादा देर तक भूखा रहने से मना किया है तब आपको पहले अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए और बाकी नियमों को बाद में मानना चाहिए। अब देखिए, जब ग्रहण समाप्त हो जाए तो जो भी लोग हैं उन्हें अपने घर में गंगा जल छिड़कना चाहिए या जो भी दूसरे धर्म के लोग हैं उन्हें अपने अपने धर्म के अनुसार जो भी पवित्र कार्य होते हैं अपने घर को शुद्ध करने के, वो जरूर करके रखने चाहिए। ग्रहण की समाप्ति के बाद या फिर अगले दिन कुछ ना कुछ दान जरूर करना चाहिए। देखिए, जब भी ग्रहण लगता है तो ऐसा कहा जाता है कि दान करने से ग्रहण का जो भी अशुभ प्रभाव है आपके आसपास, आपके परिवार के सदस्यों के ऊपर, वो सभी दान देने से समाप्त हो जाता है। यही कारण है कि हमारे हिंदू धर्म में दान को बहुत ज़्यादा पुण्य देने वाला माना जाता है। किन चीज़ों का दान आप कर सकते हैं? देखिए, सर्दी का मौसम है तो आप ऐसे में अगर चंद्र ग्रहण के बाद गर्म चीज़ों का, गर्म कपड़ों का दान करें, गर्म वस्त्रों का दान करें, किसी निर्धन व्यक्ति को जूते, कंबल, छतरी और जूते चप्पल के अलावा आप अनाज का दान कर सकते हैं, कपड़ों का दान उन्हें कर सकते हैं। ध्यान रखना है कि दान में दी जाने वाली जो भी सामग्री है वो दूसरे के प्रयोग में आ सके, खराब चीज़ें कभी भी दान में नहीं दी जानी चाहिए। ऐसा करने से इसका उल्टा परिणाम आपको भी भुगतना पड़ सकता है। तो देखिए, हिंदू धर्म के प्रचलित जो भी बातें थी वो तो मैंने आपको बता दी। अब आपके धर्म में जो भी रीति रिवाज है आपको उनका पालन ग्रहण के बाद जरूर करना चाहिए। ग्रहण पड़ते समय अगर आपके द्वार पर कोई भी याचक आता है कुछ भी मांगने के लिए, तो आप उन्हें कभी भी अपने घर से खाली हाथ ना लौटने दें। साल के आखिरी चंद्र ग्रहण के बारे में अभी बहुत सारी ऐसी बातें हैं जिनके बारे में जो जानकारी है वो आपको मेरे चैनल पर आने वाली वीडियोस में ज़रूर मिलेगी। और आज की ये जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ ही बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा।